साथियों ये साल 2023 का पहला रोजगार मिला है 2023 की शुरुवाप्त उजवल भविश्की नई उमीदों के साथ हुई है ये उन 71,000 परिवारों के लिए खुशियों की नई सोगार लेकर आया है जिनके सदेश को सरकारी सेवा करने का आउसर मिला है मैं सभी युवाओं और उनके परिवारों को बहुत बहुत बधाई देता हूँ आज का ये आयोजन सिर्फ सफल उमिदवारों में ही नहीं बलकी करोडों परिवारों में आशा की नई किरन का संचार करेगा आने वाले दिनों में लाखों और परिवारों को सरकारी नोकरी में नियूक्ति मिलने वाली है केंदर सरकार के साथ ही एंडिये और भाजपा सासित राज्यों में भी लगातार रोजगार मेले का सिलसिला चल रहा है आयोजन किया जा रहा है कल ही असम सरकार ने रोजगार मेले का आयोजन किया था मुझे बताया गया काने वाले कुछी समय में मत्रप्रदेश उत्तरप्रदेश महाराष्ट और उत्राखन जैसे अनेक राज्यों में रोजगार मेले होने वाले हैं निरंतर हो रहें ये रोजगार मेले अब हमारी सरकार की पहचान बन गए हैं ये दिखाता है कि किस तरह हमारी सरकार जो संकल्प लेती हैं उसे शिद्ध करके दिखाती हैं आपको याद होगा पिछले साल धंते रस के पामन अवसर पर पहले रोजगार मेले का आयुजन हुआ था आज मुझे रोजगार मेले में सरकारी सेवा पाने वाले कुछ युवा साथियों से बातित करने का भी मोखा मिला उनके चेहरे पर खुशी और संतोस का भाव साफ दिख रहा है उनमें से जादा तर बहुत ही सामान्य परिवार के सदस्य है और उनमें कई ऐसे युवा है जो पूरे परिवार में पिछली पांच बिड़ी में सरकारी सेवा सरकारी नोकरी पाने वाले परिवार के पहले सदस्य हैं उन्हें खुशी सिर्फ इत बात की नहीं है कि उन्हें सरकारी सेवा करने का सरकारी नोकरी करने का मोखा मिला है उन्हें इस बात का भी संतोस है कि पारदर्ची और स्पष्ट भरती प्रक्रिया होने की वज़े से उनकी योग्यता का सम्मान हुआ है आप सबने भी इस बात को मैसुस किया होगा कि भरती प्रक्रिया में व्यापक बढ़लाव हुआ है केंद्रिय सेवाओं में भरती प्रक्रिया पहले की तुलना में जादा स्ट्रीम लाइन और टाइम बाउंड हुई है साथियों आज आप भरती प्रक्रिया में जिस पारदर्सीता और जिस रप्तार को देख रहे हैं वो सरकार के हर काम में दिख रहा है एक समय था जब नियमित तोर पर होने वाले प्रमोशन में भी अलग अलग वजहों से अर्चने आ जाती थी हमारी सरकार ने अलग अलग विवादों को निप्टारा किया कौड कचरी के भी मामले धेर सारे होते हैं लंबे समय से रुके हुए प्रमोशनों को वहाल करने की प्रतिविद्दता दिखाई पारदर्सी तरीके से भरती और पदोन्नती युवाओं में भरुसा जगाती हैं ये पारदर्सी ता उन्हें बहतर तैयारी के साथ कंप्रिडिशन में उतरने के लिए प्रेरित करती हैं हमारी सरकार इसी दिशा में निरंतर काम कर रही हैं साथियों आज जिने नियुक्ति पत्र मिला है उनके लिए ये जीवन का एक नया सफर है सरकार का एक एहम हिस्सा होने के नाते विख्सीद भारत की यात्रा में आपकी सक्रिय भागिदारी रहेगी विशेश जिम्मेवारी रहेगी आप में से जादातर लोग सरकार के प्रतिनिती के तौर पर सीधे लोगों से जुडेंगे आप में से हर कोई अपने तरीके से लोगों के जीवन को प्रभावित करेगा आपने सुना होगा व्यापार कारोबार की दुनिया में कहा जाता है कि कंजुमर इस आलवेज राइट वैसे ही सासन व्यवस्ता में हमारा मंत्र होना चाहिए citizen is always right वही भावना हमारे भीतर की सेवा प्रभुति को और ताकत देती है आपको यह कभी भूलना नहीं चाहिए कि जब आप सरकार में न्यूक्त होते हैं तो उसे government service कहा जाता है job नहीं कहा जाता अगर private में जाते हैं तो कहते हैं job करते हैं सरकार में आते हैं तो कहते हैं सेवा करते हैं अगर आप सेवा भाव को मन में रख कर इन 140 करोड मेरे देशवासियों की सेवा करना इतना बड़ा सोभाग्य मिलेगा जीवन में एक आउसर मिला है और उस भाव से हम काम करेंगे तो इसका लोगों पर सकारात्मक असर पड़ेगा और आपको भी अपने काम में आनन्द आएगा आपने अभी देखा कि सरकारी सेवा पाने वाले कही हमारे करमचारी साथी करमयोगी बंधू ओनलाइन ट्रेनिंग ले रहे हैं डिजिटल ट्रेनिंग प्रेटफॉर्म आइगाट करमयोगी से उन्हें बंधू की तैयारी के लिए मदद मिल रही है ओफिशल ट्रेनिंग प्रोग्राइम से अलग इस प्लेटफॉर्म पर और भी कई कोर्सिस हैं जो आपकी व्यक्तिकत च्छंता बढ़ाने में आपके व्यक्तित्व के विकास में आपकी सोचने की गहराई में उत्तरोत्तर प्रगति होती हैं लाब होता है मुझे विश्वास है कि सेल्फ लर्निंग थ्रू टेक्नलोजी ये आज की पीडी को मिला हुआ आउसर है इसो जाने मत देना जीवन में लगातार छिक्ते रहने की ललक ही हम सब को आगे बढ़ाती है और मैं हमेशा कहता हूँ मैं मेरे भीतर की विद्यार्थी को कभी मरने नहीं देता हूँ आप भी कहीं पर भी पहुँचे आप लगातार कुछ लुकुछ सिखते जाईए जो आपती क्षमता बढ़ाएगा जिस इंस्टिटूर्ट से आप जुड़े हैं उसकी क्षमता बढ़ाएगा और इनसम का प्रयाँ से ही भारत की खमता बढ़ेगी बदलते हुए भारत में तेजी से आगे बढ़ते हुए भारत में रोजगार और स्वरोजगार के अवसर लगातार बन रहे हैं और जब विकास तेज होता है तो स्वरोजगार के अवसर अंगिनत मात्रा में बढ़ने लगते हैं जो आज भारत अनुभव कर रहा है अज स्वरोजगार का अक्षेत्र बहुत आगे बढ़ रहा है पिछले आठ वर्सों में व्यापक्स तरपन इंफ्रास्रक्टर के विकास से रोजगार के लाखों अवसर बने हैं इंफ्रास्रक्टर में सोला करो का निवेश रोजगार की अपार संभावनाओं के द्वार खोल रहा है आप जानते हैं कि जब एक नई सड़क बनती है तो उसके आजपास कैसे रोजगार की भी नई राह बनने लगती है उसी सड़क के किनारे नई बजार खड़े हो जाते हैं तमाम तरह की दुकाने खुल जाती है सड़क होने की वज़ज़ से किसानों के उत्पात आसानी से बजार तक पहुंचने लगते हैं इसी तरह जब कोई जगह नई रेलिवे लाइन से कनेक्ट होती है तो वहां का बजार सम्रुद्ध होने लगता है आवाजाही की सुविदा होने की वज़े से परेटन का भी विस्तार होने लगता है और इस तरह के हर विस्तार में रोजगार की नई सम्भावनाएं मौजूद होती है आज भारत नेट प्रोजेक्ट के जरिये हर गाउं तक ब्रॉडबेन कनेक्टिविडी पहुचाई जा रही है जब हम गाउं को इंटरनेट के जरिये बाकी दुनिया से जोडते हैं तो इस से भी रोजगार के नए आउसर बनने लगते हैं टेक्नोलोजी को ना समझने वाला व्यक्ति भी ये जानता है कि पहले जिन कामों के लिए भागदोर करनी पड़ती थी वो अब मोबाइल या कम्पूटर पर एक क्लिक में हो जाता है हम देखते हैं कि इस सुविधा का लाब लेने के लिए कई बार वो टेक्नोलोजी के किसी जानकार की मदद चाहता है और सामान्य मानमी की इसी जरूरत से रोजगार की नहीं नहीं संभावना ही पड़ा हो रही है आज गाउं कस्बों या शहरों में भी ऐसे एंट्रेप्रनर्स दिख जाएंगे जो लोगों को ओनलाइन सेवाएं देने में अपना एक नयाक्षेत्र खोल करके काम आगे बढ़ा रहे हैं आज भारत के चोटे चटे शहरों में लोग जिस तरह स्टार्ट अप शुडू कर रहे हैं वो अपने आप में नई पीडी के लिए आकर्षन का केंदर बना हुआ है आत्मवी स्वास का केंदर बना हुआ है और स्टार्ट अप की सभलता ने युवाश शक्ती के सामर्थ की एक दुनिया बर में पहचान कड़ी की है थात्यों आप में से जांदातर नवजवान बेटे बेटी हां बहुत ही सामान्य परिवार से आए है यहां तक पहुँचे के लिए आपने कड़ी महनत की है आपके म्याता पिता ने भी बहुत कश्ट जिले हैं आज आपको स्थाई भाव से 140 करोड देश्वासियों की सेवा करने का आउसर मिला है लेकिन अपने अंदर उस भावना को हमेशा जिन्दा रखे जिसने आपको यहां तक पहुँचेने के लिए प्रेरित किया था हमेशा सिखते रहें हमेशा अपनी स्किल्स को अपग्रेड करते रहें और आगे बढ़ने की कोशिश करते रहें मेरी तरब से आपको बहुत बहुत शुप कामनाए हैं आप तो सफल हो लेकिन हमारा देश भी सफल होना चाहिए आप आगे बढ़ें लेकिन हमारा देश भी आगे बढ़ना चाहिए और देश को आगे बढ़ने के लिए आपको भी आगे बढ़ना है देश को आगे बढ़ने के लिए आपको भी समर्त होना है सक्षम होना है निरंतर आप अपना विकास करते चलिए और आपको मिली हुई जिम्मेवारी को भी बहुत ही बख़ुवी निभाते रहिए यही मेरी आपको बहुत बहुत शुपामना है बहुत बहुत धन्यवाद